लॉट करेंगे और लॉट किस टाइप की बोट से हमें कितना मचलियां मिलेंगी या वो कितना ट्रेवल करेंगी इन वन ट्रिप दे लॉट बोट ब्रिंग अब जो लॉट बोट है वो एक बार भी कितने किलो मचलियां पकड़ के लेके आ सकती है बट अधर टाइप सब्सक्राइब करेंगे लेकिन जो और कुछ अलग टाइप की जो बोट से जिन में मोटर से लगी हुई है वो एक बार में 20 किलो से भी जादा मचलियां पकड़ के ला सकती है अब देखो यहां अब एक टेबल बनावा इस टेबल में सारा लिखा हुआ है अब एको लॉग बोट कितना लापा रही है लॉग टेल बोट शेहाँ अब वो बोल रहे हैं इसमें एक स्पीड भी लिखी हुई है कि मतब एक गंटे में ये बोट कितनी ट्रेवल कर सकती है, लॉग बोट कितना ट्रेवल कर सकती है गंटे में, पोर, लॉग टेल बोट, मोटर बोट, और मशीन बोट, किलो मेटेर, ओके, अब बोल रहे हैं कि यह जो बोट सें, साथ बार जाके, कितनी-कितनी मचलियां ला सकते हैं, अब देखो, लॉग बोट एक गंटे में, तो 20 लाती है, तो 7 hours में calculate करने के लिए क्या करना होगा, 7 को 20 होगा, क्या करना बढ़ेगा, गुना, इसको multiply कर देंगे, 7 से, इसको भी 7 से multiply कर सकते हैं, इसको भी 7 से multiply कर देंगे, जितने भी answer आएंगे, इन सब को बाद में क्या कर देंगे, तो पता चल कि ये साथ साथ बार में, ये सारी boots मिला के किल कितनी मचलियां ला सकती हैं, कर लोगे, इसको इसको multiply करना है, और सब को फिर बाद में add कर देना है, about how far कैने motor boat going 6 hours, अब देखो, motor boat है, वो बोल रहें कि वो 6 गंटे में कितना किलोमेटर, sorry, कैने motor boat going 6 hours, हाँ, वो 6 गंटे में कितना जा सकती है, अब देखो, एक गंटे में कितना जाती हो, motor boat, 20, तो 6 गंटे में कितना जाएगी हो, 6 गंटे में 120, 120, 120 क्या, किलोमेटर, किलोमेटर, very good, if a long tail boat has to travel 60 km, how long will it take, अब वो बोल रहे हैं कि, अगर long tail boat को 60 km travel करना है, तो वो कितना time लगेगा उसे, काँ पर है, long tail boat कितना, speed कितनी है, बारा, तो 60 km जाने करना क्या है हमने, भाग, किसमें, 12 से, 60 में, कितनी मर जाएगा, 5, ठीक है, 12, 5 जा होता है, 60, ठीक है, कितificial है, 50, वह झाएगा, किसमेता है, तो जो भीक है, 50, पाक्रेमा करते हैं कि, बाहे है, 500, कित barrel रहे हैं,